आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Nifty Bank Nifty के बारे में, कल क्या हो सकता है Nifty और Bank Nifty के अंदर। कल हमने डिस्कस किया था Nifty को लेके कि भाई कल नहीं, मंडे को डिस्कस किया था हमने ये वाले मूव के बाद। सबसे पहले मंडे वाला अपडेट दे दें तो जितने भी लोगों ने 18,150, 18,100, 18,050 और 18,000 के पुट ऑप्शन बेचे हैं, मानता हूँ प्रॉफिट बड़ा नहीं हुआ, लेकिन एक रिस्क फ्री ट्रेड था, अच्छा ट्रेड था, और जिन्होंने बड़े क्वांटिटी में बेचा उनके लिए तो प्रॉफिट अच्छा है। लेकिन देखिए, बेचता वही है ऑप्शन जिसके पास पैसे ज़्यादा होते हैं, और जिसके पास पैसे ज़्यादा होते हैं ना, उसका सबसे पहला क्वेश्चन ये होता है कि मेरा कैपिटल बच जाना चाहिए, कैपिटल नहीं जाना चाहिए। क्योंकि क्या होता है कि एक बार आप एक लेवल पे आ जाते हो, वो लेवल से नीचे आने के लिए कोई रेडी नहीं होता है। अगर कोई ऊपर जा रहा है, ऊपर जाने के बाद किसी को नीचे आने की इच्छा नहीं होती, वो नीचे आना नहीं चाहता है। लेकिन कोई अगर नीचा है तो वो ऊपर जाने की पूरी पूरी कोशिश करेगा। तो ऑप्शन बाइंग का वीक नहीं था ये, ऑप्शन सेलिंग का ही वीक था। मंडे को ही मैंने कह दिया था कि जिस तरीके से ट्रैप किया गया है, जिस तरीके से बियर्स को ट्रैप किया गया, एक बड़ा मूव आपको आता हुआ देखने को मिल सकता है। और एक्सपायरी जो होगी गारंटी गारंटी 18,150 एंड अबाव ही होगी, उसके नीचे नहीं होगी। 18,300 पे एक्सपायरी हुई है, तो अच्छा खासा बेनिफिट हुआ होगा जितने भी पुट राइटर्स हैं जिन्होंने राइट किया था पुट, वो वीडियो देखने के बाद। अब हम चर्चा करते हैं कल की कि कल Nifty Bank Nifty कैसा परफॉर्म कर सकता है। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे, पसंद आए, हेल्पफुल हो आपको, लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उसको भी क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। उसी के साथ साथ डिस्क्लेमर नहीं पढ़ा है, डिस्क्लेमर पढ़ लीजिए, डिस्क्लेमर पढ़ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। बात करें Nifty Bank Nifty की, तो Nifty की अगर हम बात करें, एक अच्छा जोन Nifty ने बना लिया है। पहले एक जोन बनाया था, याद होगा आपको, 18,080 से लेके 18,280 के बीच में। अब Nifty ने एक अच्छा सा छोटा सा जोन बना लिया है। ये अच्छा सा जोन है, इसके अंदर अगर किसी को ट्रेड लेना है तो ये जोन के ब्रेकआउट के ऊपर ट्रेड लिया जा सकता है। क्या होगा वो जोन, जोन की अगर मैं बात करूँ, हायर साइड जो आपका निकल के आएगा वो निकल के आएगा करीब करीब 18,350 से लेके 18,360, ये 10 पॉइंट का जोन ऊपर की बाजू। नीचे की बाजू अगर मैं बात करूँ तो ये जो जोन निकल के आएगा वो निकल के आएगा 18,250। तो एक 100 पॉइंट का जोन बना लिया है आइदर साइड। कल फ्राइडे है, ज़्यादा तामझाम नहीं करना है। मंडे ट्रेंडिंग गया, Tuesday was consolidating, Wednesday again consolidating, Thursday again consolidating. तो एक भी ट्रेंडिंग मूव नहीं आया है except Monday and Friday. Last Friday एक ट्रेंडिंग मूव था डाउनवर्ड, क्या इस फ्राइडे अगेन आपको एक ट्रेंडिंग मूव मिलेगा? उसकी कोई गारंटी नहीं है। तो सिंपल बेस्ट, कल आप सिर्फ दो ही ट्रेड करेंगे। ऑप्शन बायर्स कान खोलकर सुन लीजिए, दो ही ट्रेड करना, दोनों ट्रेड में से एक ट्रेड आपका चल जाएगा अगर मार्केट को ट्रेंडिंग होना होगा तो, नहीं होना होगा साइडवेज होना होगा, इग्नोर इट. क्या ट्रेड होगा? पहला ट्रेड नीचे के बाजू मार्केट, कल जैसे हमने बोला था 270 280 का जोन एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है। आज का लो देखिए 270 280, मॉर्निंग में भी 280 से घुमा 350 360 तक गया।
अगेन 280 270 के आसपास सेकेंड हाफ में उसने सपोर्ट लिया। कल के लिए अगर मैं बात करूँ सत्रह हज़ार, अठारह हज़ार दो सौ सत्तर, दो सौ साठ, इस जोन पे ध्यान दीजिएगा। इसके नीचे 15 मिनट की कैंडल क्लोज करें, उस कैंडल का हाई या उसके प्रीवियस कैंडल का हाई मैक्सिमम 30-40 पॉइंट से ज़्यादा का स्टॉप लॉस नहीं लेना है, उतने का ही स्टॉप लॉस लेना है। मिनिमम वन इस टू टू का टारगेट होना चाहिए, वन इस टू वन नहीं, वन इस टू टू। अगर आप 30 पॉइंट का स्टॉप लॉस ले रहे हो 60 पॉइंट्स का टारगेट होना चाहिए, 40 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस ले रहे हो 80 पॉइंट्स का टारगेट होना चाहिए। तो एक ट्रेड डाउनवर्ड तब बनेगा जब आपका 260 से 270 के नीचे मार्केट क्लोज कर देवे 15 मिनट का एक कैंडल, तब। हायर साइड की अगर मैं बात करूँ, हायर साइड आपका निकल के आएगा 350 से लेके 360 के ऊपर। 350 से 360 अगर मार्केट क्रॉस करे, सस्टेन करे, हायर साइड पे आप वन इस टू वन के ही टारगेट के लिए काम करोगे और स्टॉप लॉस बहुत स्ट्रिक्ट, बहुत टाइट होना चाहिए। लोअर साइड पे आप one is to two minimum लोगे और यहाँ पर थोड़ा सा बड़ा स्टॉप लॉस, बड़ा टारगेट चलेगा। हायर साइड पे स्टॉप लॉस आपका बहुत छोटा होना चाहिए, टारगेट आपका मिनिमम वन इस टू वन होना चाहिए। उसके बाद स्ट्रिक्टली ट्रेल करोगे, क्योंकि हायर साइड पे 400, 500 का जो जोन है एक अच्छा जोन है, स्ट्रॉन्ग कंसोलिडेटिंग जोन है, रिवर्सल जोन है, तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है। अगर मार्केट यहाँ पर कहीं ना कहीं रिवर्सल लेता हुआ देखने को मिला तो एक तगड़ा वाला रिवर्सल हो सकता है, अच्छा वाला रिवर्सल हो सकता है जो मार्केट को 18,000 तक भी लेके जा सकता है फिर से। तो हायर साइड पे वन इस टू वन का ट्रेड करेंगे, 18,360 के ऊपर अगर क्लोज करें 15 मिनट का एक कैंडल, तब नीचे की बाजू वन इस टू टू का मिनिमम, उससे कम नहीं काम करेगी नीचे की बाजू। Nifty बैंक, Nifty बैंक भी चेक कर लेते हैं, let's check Nifty bank. Nifty bank की बात करें तो उसने अभी तक लास्ट वीक के फ्राइडे का हाई क्रॉस नहीं किया है। Nifty ने हाई क्रॉस किया और उसके ऊपर क्लोज किया है। Nifty बैंक की बात करूँ तो उसने हाई क्रॉस नहीं किया है। ये ब्रेकआउट जब आपको मिलेगा 43,700 का, तब आपको एक तगड़ा मूव आता हुआ देखने को मिल सकता है। तो ये ब्रेकआउट के लिए आप रेडी रह सकते हैं। अगर 43,700 कल के दिन ब्रेक हो, 100 पॉइंट्स का एसएल लगाएंगे और फिर आप उसको वन इस टू वन के साथ ट्रेल करने जाएंगे। ऊपर के साइड Nifty, Nifty बैंक में वन इस टू वन का ही ट्रेड रखना है, उससे कम का नहीं रखना है, तो उससे ज़्यादा का नहीं रखना है। नीचे की बाजू में बात करूँ, आपका forty three five four hundred अगर ब्रेक हो, 100 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाएंगे, one is to two minimum होना चाहिए, 100 पॉइंट का रिस्क तो 200 पॉइंट का टारगेट। इस तरीके से काम करना है कल के लिए। एक्सपायरी आज जा चुकी है, पूरा वीक साइडवेज रहा है Nifty के टर्म्स में, Bank Nifty के टर्म्स में तो भी थोड़ी बहुत आपको वॉलेटिलिटी ज़्यादा देखने को मिली है। Nifty के टर्म्स में साइडवेज रहा है। अगर ट्रेंडिंग मूव आना हुआ, क्योंकि लास्ट फ्राइडे लास्ट मंडे दो बार लगातार ट्रेंडिंग मूव आ चुका है, तो ये वीक अगर इसको साइडवेज ही रखना है कल के दिन, तो आपका एक ट्रेड में एसएल होगा and then done for the day, फिर आपको दूसरा ट्रेड मिलेगा ही नहीं। तो आप एक ट्रेड का एसएल लिए खत्म हो गए। साइडवेज में फंस जाओगे, मल्टीपल ट्रेड्स लोगे तो आप बुरी तरीके से फंसोगे, कैपिटल को प्रोटेक्ट नहीं कर पाओगे, बड़ा लॉस लेके निकलोगे। तो बेस्ट यही होता है, अगर साइडवेज मार्केट है तो उसको छोड़ दीजिए। उसको छोड़ने का एक ही तरीका होता है। साइडवेज मार्केट, काफ़ी लोग पूछते हैं मेरे को साइडवेज मार्केट कैसे आइडेंटिफाई करें कि आज मार्केट साइडवेज होने वाला है। साइडवेज मार्केट आइडेंटिफाई करने का एक ही तरीका है, आपके लेवल्स आपके पास होने चाहिए। अगर आपके पास कुछ लेवल्स है, बाइंग के लेवल्स और सेलिंग के लेवल, वो अगर ट्रिगर हो रहे हैं और उस पर आपने एक ट्रेड लिया है और उसमें आपको एसएल हो रहा है, then it is a sideways market. क्योंकि अगर आपका लेवल पे एसएल हो रहा है एंड उसके बाद भी मार्केट आपके लेवल के हिसाब से वापस काम नहीं कर रहा, वापस आपको री एंट्री नहीं दे रहा, तो मतलब कहीं ना कहीं वो साइडवेज है। लोग गलती क्या करते हैं, लोगों की एनालिसिस नहीं होती है, कोई लेवल नहीं होता है। यहाँ पर नीचे आया, बड़ा कैंडल देखा, शॉर्ट कर दो, शॉर्ट किया, स्टॉप लॉस लगा, ऊपर जा रहा है, ब्रेकआउट मिला, वही जो ओपनिंग कैंडल का हाई है उसको ब्रेक कर रहा है, बाय कर लो। यहाँ पर जैसे ही बाय किया, आगे नीचे आया, अब जैसे नीचे आते हुए देखा गिरेगा गिरेगा गिरेगा, पुट खरीदा, वापस ऊपर चला गया। तो इस केस के अंदर वो बड़ा लॉस करके निकलते हैं, क्योंकि आपके पास कोई लेवल डिसाइडेड नहीं है कि मैं इसके ऊपर बाय करूँगा या इसके नीचे बाय करूँगा। आप हर एक कैंडल के साथ अपने लेवल्स को चेंज करो, तो वो काम नहीं करना है। दो लेवल्स आपके दिमाग में है, दो लेवल्स में से किसी एक में एसएल हो, री एंट्री करना है, री एंट्री करो, री एंट्री में कोई मना ही नहीं है, री एंट्री आप दिन में दस बार करो वो चलेगा। लेकिन ज़बरदस्ती का ट्रेड मत लो कि एक जोन में फंसा है तो मैं इधर ट्रेड ले रहा हूँ, नहीं, अगर मेरा काम है मेरे को इधर ट्रेड लेना है तो मैं इधर ही ट्रेड लूँगा, उसके पहले मैं ट्रेड नहीं लूँगा। That's it. I hope video informative लगा होगा, पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर सकते हो। धन्यवाद।